Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है सपना कुशवाहा। आज का हमारा आर्टिकल भूगोल के महत्वपूर्ण भाग Aravalli पर्वत श्रृंखला से संबंधित है। यूपीएससी की प्रारंभिक और मुख्य दोनों परीक्षाओं में इस भाग से प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। यह आर्टिकल आपकी उत्तर लेखन की गुणवत्ता बढ़ाने में सहायता करेगा। यह ऑडियो आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के भूगोल खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। Aravalli विश्व के सबसे प्राचीनतम वलित अवशिष्ट पर्वत श्रृंखला में से एक है, जो मुख्य रूप से वलित चट्टानों से बना है। इसका गठन प्रोटेरोजोइक युग के दौरान टेक्टोनिक प्लेटों के अभिसरण के परिणाम स्वरूप हुआ है। गौरतलब है कि Aravalli के आसपास के प्रमुख जनजातीय समुदायों में भील, भील मीणा, मीना, गरासिया और अन्य शामिल हैं। यह पर्वत श्रृंखला न केवल भूगर्भीय दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बल्कि सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और पर्यावरणीय दृष्टि से भी अनमोल है। बता दें कि इसका अस्तित्व आज भी भारत के उत्तर और पश्चिमी हिस्सों में जीवन को संरक्षित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस ऑडियो आर्टिकल में Aravalli पर्वत की भूगर्भीय संरचना, पर्यावरणीय योगदान, सांस्कृतिक महत्व, वर्तमान चुनौतियां और संरक्षण के प्रयासों पर चर्चा करेंगे। आइए अब हम जानते हैं Aravalli की भौगोलिक स्थिति और भूगर्भीय संरचना के बारे में। Aravalli पर्वत श्रृंखला भारत के पश्चिमी हिस्से में स्थित है और यह गुजरात के पालनपुर से लेकर राजस्थान एवं हरियाणा से होकर दिल्ली तक लगभग 800 किलोमीटर तक फैली हुई है। यह उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की दिशा में विस्तृत है। भूवैज्ञानिक रूप से यह पर्वत श्रृंखला लगभग 600 से 570 मिलियन वर्ष पुरानी है, जो इसे पृथ्वी की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में स्थान प्रदान करती है। इस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी mount abu में स्थित guru sikhar है, जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। Aravalli की चट्टानों में ग्रेनाइट, क्वार्ट्जाइट और संगमरमर जैसे खनिज पाए जाते हैं। यह श्रृंखला नदियों, झीलों और जल संसाधनों का स्रोत होने के कारण राजस्थान और अन्य राज्यों के लिए जीवन रेखा के रूप में कार्य करती है। आइए अब हम Aravalli पर्वत श्रृंखला के पर्यावरणीय योगदान के बारे में जानते हैं।
Aravalli पर्वत श्रृंखला का पर्यावरणीय महत्व अत्यधिक है। यह राजस्थान के पश्चिमी हिस्सों में मरुस्थलीकरण को रोकने में मदद करती है। यह पर्वत पश्चिम से आने वाले शुष्क हवाओं को अवरुद्ध कर दिल्ली, हरियाणा और आसपास के क्षेत्रों की जलवायु को संतुलित करती है। इसके अतिरिक्त Aravalli पर्वत श्रृंखला जल संरक्षण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह क्षेत्र नदियों और झीलों का उद्गम स्थल है, जैसे साबरमती, लूनी और बनास। इन जल स्रोतों के कारण यह क्षेत्र कृषि और जल आपूर्ति के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसके जंगलों में दुर्लभ वनस्पतियां और जंतु जैसे सांभर हिरण, भारतीय तेंदुआ और भारतीय मोर पाए जाते हैं। आइए अब हम इसके ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व को समझते हैं। Aravalli पर्वत श्रृंखला भारतीय इतिहास और संस्कृति का सजीव प्रतीक है। इस क्षेत्र में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष जैसे कालीबंगन और आहट पाए गए हैं, जो इसे प्राचीन सभ्यताओं का केंद्र बनाते हैं। राजस्थान के कई प्रसिद्ध किले और मंदिर जैसे कुंभलगढ़ किला, चित्तौड़गढ़ किला और अजमेर का तारागढ़ किला इसी पर्वत श्रृंखला में स्थित हैं। गौरतलब है कि mount abu, जो Aravalli का हिस्सा है, एक प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। यहाँ स्थित दिलवाड़ा जैन मंदिर और अर्बुदा देवी मंदिर न केवल धार्मिक बल्कि स्थापत्य कला के भी उत्कृष्ट उदाहरण हैं। Aravalli पर्वत श्रृंखला आदिवासी समाज की सांस्कृतिक धरोहर को भी संरक्षित करती है। साथ ही Aravalli पर्वत श्रृंखला पर्यटकों के लिए भी एक आकर्षण का केंद्र है। mount abu, सरिस्का और रणथंभौर जैसे स्थल प्राकृतिक सौंदर्य और वन्य जीवन के लिए प्रसिद्ध है। नक्की झील, दिलवाड़ा मंदिर और guru sikhar जैसे स्थान हर साल हजारों पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। इसके अतिरिक्त ट्रैकिंग और हाइकिंग के लिए Aravalli के कई मार्ग एडवेंचर प्रेमियों के लिए उपयुक्त हैं। चलिए अब हम Aravalli के समक्ष मौजूद चुनौतियों के बारे में जानते हैं। Aravalli पर्वत श्रृंखला आज कई चुनौतियों का सामना कर रही है। इनमें सबसे प्रमुख है अवैध खनन। संगमरमर और अन्य खनिजों के अंधाधुंध खनन के कारण यह पर्वत श्रृंखला अपनी संरचना और पर्यावरणीय महत्व को खोती जा रही है। इसके अलावा Aravalli के क्षेत्र में बढ़ते वनों की कटाई और शहरीकरण के कारण जंगलों की घनी आबादी कम हो रही है। वनों का नष्ट होना पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचाता है और जैव विविधता को खतरे में डालता है। साथ ही यह क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करता है, क्योंकि जंगलों की कमी के कारण वायुमंडलीय कार्बन उत्सर्जन में वृद्धि हो रही है और स्थानीय मौसम में बदलाव आ रहा है।
बता दें कि दिल्ली, गुरुग्राम और अन्य शहरों में शहरीकरण की गति के साथ Aravalli पर्वत क्षेत्र के आसपास की भूमि पर अतिक्रमण हो रहा है। यह न केवल जंगलों और वन्यजीवों के लिए खतरा है, बल्कि इससे जलवायु परिवर्तन और जल संकट जैसी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। चलिए अब हम जानते हैं इसके संरक्षण के लिए कौन-कौन से प्रयास किए जा रहे हैं। Aravalli पर्वत श्रृंखला को संरक्षित करने के लिए सरकार और समाज के स्तर पर कई प्रयास किए जा रहे हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने इस क्षेत्र में अवैध खनन को रोकने के लिए सख्त आदेश जारी किए हैं। Aravalli संरक्षण कानून के तहत इस क्षेत्र में खनन और निर्माण कार्यों पर रोक लगाई गई है। इसके अलावा वनों के पुनर्वनीकरण और जल स्रोतों के पुनर्जीवीकरण के लिए कई परियोजनाएं शुरू की गई हैं। सरकार और गैर सरकारी संगठनों द्वारा जागरूकता अभियानों के माध्यम से स्थानीय समुदायों को Aravalli के संरक्षण के लिए प्रेरित किया जा रहा है। इसके साथ ही प्राकृतिक संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग और शहरीकरण को नियंत्रित करने के लिए योजनाएं बनाई जा रही हैं। इन प्रयासों से उम्मीद है कि Aravalli की पारिस्थितिकी तंत्र और जैव विविधता को बचाया जा सकेगा और यह पर्वत श्रृंखला भविष्य में भी भारत के पर्यावरणीय संतुलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती रहेगी। चलिए अब देखते हैं निष्कर्ष को। Aravalli पर्वत श्रृंखला भारत की प्राकृतिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक धरोहर का अद्वितीय हिस्सा है। यह न केवल भारत के पर्यावरणीय संतुलन को बनाए रखने में सहायक है, बल्कि इसकी जैव विविधता और ऐतिहासिक स्थलों के लिए भी प्रसिद्ध है। हालांकि आधुनिक चुनौतियां जैसे खनन और शहरीकरण इसके अस्तित्व के लिए खतरा बन रही हैं, इसलिए Aravalli के संरक्षण के लिए सामूहिक प्रयास आवश्यक हैं। यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस प्राचीन पर्वत श्रृंखला को बचाने और इसे आने वाली पीढ़ियों के लिए संरक्षित करने का प्रयास करें। Aravalli को संरक्षित करना न केवल पर्यावरणीय संतुलन बल्कि हमारी सांस्कृतिक और ऐतिहासिक विरासत को बचाने का भी एक कदम है। तो चर्चा को यहीं विराम देते हैं और नोट करते हैं आज का सवाल। Aravalli पर्वत के पर्यावरणीय योगदान और इससे जुड़ी प्रमुख चुनौतियों पर चर्चा कीजिए। तो व्यूवर्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।